नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट Kapil bhakkar आप लोगों का अपने चैनल Indian Law में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आप में से बहुत लोग सेक्शन 376 IPC के बारे में जानते होंगे। अगर आप सेक्शन 376 IPC को नहीं जानते तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं। 376 होता है आपका रेप के लिए जो सजा है। अगर किसी का रेप कमिट होता है तो सेक्शन 376 IPC में रेप के लिए सजा दी गई है। बट मैं आज रेप की बात नहीं करूंगा, रेप के लिए सजा की बात नहीं करूंगा, मैं उससे भी इंपॉर्टेंट आपको बताने वाला हूं। आज मैं बात करूंगा कि अगर हस्बैंड वाइफ की मर्जी के बिना, अगर हस्बैंड अपनी वाइफ की मर्जी के बिना भी अपनी वाइफ के साथ इंटरकोर्स करता है, सेक्सुअल रिलेशन बनाता है या जोर जबरदस्ती करता है, तो ये भी सेक्शन 376 ए के तहत crime है। हाँ जी दोस्तों, आप अपनी वाइफ के साथ भी जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। और अगर आप ऐसा करते हो और आपकी वाइफ को गुस्सा आ गया और वो अगर आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराती है तो सेक्शन 376 ए के तहत आपको मिनिमम 2 साल की जेल भी हो सकती है और साथ ही साथ आपके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखना सेक्शन 376 ए। जल्द मिलेंगे किसी ऐसे ही किसी छोटे मोटे सेक्शन के साथ। धन्यवाद।